Hello everyone, कैसे हो आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे, सभी बहुत खुश होंगे। तो ये वीडियो मैं शुरू कर रही हूँ मॉर्निंग से ही, लेकिन आप लोग सोच रहे होंगे कि इतनी फटाफट में मैं रोटियाँ क्यों बना रही हूँ। तो क्यों बना रही हूँ ये आपको आगे पता चल जाएगा। और रोटी बना रही हूँ मैं मक्की की, और साथ ही मैं जो पाँच लीटर वाला कुकर आपको दिख रहा है इसके अंदर पापड़ी का जो हम पापड़ी बनाने वाले हैं, मतलब खींचिया पापड़, उसके लिए मैंने पानी बॉईल करने के लिए रखा है। मम्मी ने उसमें जो भी मसाला डलता है वो सब डाल दिया है, नमक, पापड़ खार, जीरा वगैरह। तो वो सब अभी बॉईल हो रहा है पानी। और साथ ही देखिए बन रही है गर्मा गर्म मक्की की फुली फुली सी नरम नरम एकदम रोटियां। आप लोगों की भी ऐसी रोटियां बनती है क्या, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अब मैं रेडी कर रही हूँ पापड़ी का आटा बनाने के लिए अपने हथियार रेडी। तो मेरा हथियार है ये डंडा, इसके ऊपर मैंने ऑयल लगा दिया है अच्छे से और पानी में अच्छे से उबाल आ गया था। उसके बाद ये मकई और चावल का आटा हमने मिक्स करके रखा हुआ था, तो वो मैं इसमें डाल के और अच्छे से हिला के इसका आटा तैयार कर रही हूँ। वैसे तो ये आटा रेडी करने के लिए दो लोग होते हैं तो सही रहता है, मतलब एक जना आटा डालता है अंदर फटाफट और एक जना इस तरह से फटाफट से हिला के और आटा बनाएगा तो आटे में लम्ब्स नहीं रहते हैं। लेकिन मम्मी को कुछ काम से मार्केट जाना पड़ गया तो वो चले गए थे, इसलिए मुझे अकेले ये करना पड़ा और थोड़े बहुत लम्ब्स भी रह गए थे। लेकिन कोई बात नहीं, वो मतलब हम क्या करते हैं ना कि एक लोटे से आटे को अच्छे से स्मैश कर लेते हैं तो उसमें जो लम्ब्स होते हैं वो निकल जाते हैं। हमारे यहाँ राजस्थान में तो ये खिंचिया पापड़ बनाना मतलब सर्दी का मेन काम हो जाता है। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे, सभी बहुत खुश होंगे। तो देखिए अभी बज रहे हैं सुबह के पौने दस, मैं आपको दिखाती हूँ। तो सर्दी की पौने दस मतलब यूँ समझ लो कि जल्दी ही होती है, बहुत ज़्यादा ठंड रहती है इसलिए उठते भी लेट है। मैंने आपको बताया ही था पिछले व्लॉग में। तो मैं उठी थी, उसके बाद मैंने ऊपर की जो थोड़ी बहुत क्लीनिंग का काम था रूम की वो किया, कपड़े वॉश किए, नहाए धोए, न्यू का काम, उसके बाद मंदिर मंदिर जाके आए। और खाना भी मेरा ऑलमोस्ट बन गया है, सिर्फ मेरे हस्बैंड के लिए कुछ बनाना बाकी है क्योंकि उनके सब्जियों के बहुत ज़्यादा ही नखरे हैं। जो भी सब्ज़ी बनाओ उनका यही रहता है कि ये तो मैं नहीं खाऊंगा, तो उनके लिए हमेशा कुछ ना कुछ अलग ही बनता है। तो हमने हमारे लिए जो हरे चने आजकल आते हैं, हमारे इधर देसी लैंग्वेज में जिनको लिलवे बोलते हैं, तो उसकी सब्ज़ी मैंने बनाई है। और साथ ही मैंने बना दी है मक्की की रोटी।
मक्की की रोटी आ, मैं हाथ से बना लेती हूँ। मैंने काफ़ी कोशिश करके फिर सीखी है और मैं फाइनली सीख गई हूँ। फाइनली मतलब मैं अभी नहीं सीखी हूँ, मैंने शादी से पहले ही सीख ली थी, लेकिन मैं अच्छी खासी बना लेती हूँ। तो मैंने बना ली है मक्की की रोटी और अब मेरे हस्बैंड और न्यू के लिए गेहूं की रोटी मुझे बनानी है तो उसका आटा मैं लगा लूँगी। और आज ये जो खींचिया पापड़ हम बना रहे हैं इसका कोई हमारा प्री प्लान नहीं था, हमारा था कि हम लोग कल बनाएंगे, लेकिन कल अष्टमी है तो मम्मी पापा का व्रत रहता है, तो व्रत में ये सब काम करना थोड़ा सा सही नहीं रहता है। तो फिर मैंने सोचा कि चलो आज ही बना लेते हैं। तो कुछ चावल की और ये भी बनानी है, तो मक्की का आटा तो हमने पहले पिसवा लिया था, तो वो मैंने एक कुकर में मक्की का आटा रेडी करने के लिए रख दिया है। मतलब पानी वानी उबाल के जैसे आटा रेडी करते हैं वो मैंने कर दिया है। और दूसरा जो चावल वगैरह का आटा है, थोड़ा बेसन भी ख़त्म हो गया, तो चने की दाल और जो भी पिसवाना था वो सब लेके मम्मी गए हैं पिसवाने के लिए। तो मम्मी मंदिर से आए और उसके बाद हमने सोचा कि बना देते हैं खिचिया पापड़। तो फिर हमने फटाफट से सब्जी वगैरह तो मैंने बना दी थी पहले ही, और फिर मैंने सोचा कि चलो रोटी भी मैं बना के रख देती हूँ, तो मैंने बना दी है। ऊपर घी वगैरह नहीं लगाया है, तो जब हम लोग खाएंगे तब उसे फिर से एक बार गैस पे गरम कर देंगे। तो साथ ही मैंने राब भी बनाई है, जो चावल की राब होती है वो मैंने बनाई है। देखिए मैं दिखाती हूँ, ये बनाई है मैंने चावल की राब। और मैंने बनाया है आंवले की सब्ज़ी जो मैंने कल बनाई थी वो थोड़ी सी रखी हुई है, और थोड़ी सी नींबू की सब्ज़ी है फीकी वाली, और ये है हमारी लीलवे की सब्ज़ी पानी वाली अच्छे से। तो हम अच्छे से मक्की की रोटी चूर के खाएंगे। तो मेरा थोड़ा बहुत काम हो गया है, लेकिन देखिए किचन की जो हालत है अभी कितना ज़्यादा मैस फैल गया है। मैं उठी थी, मैंने फटाफट से किचन में काम कर लिया था और मैंने सोचा था कि फटाफट से आज मैं फ्री हो जाऊंगी, लेकिन मैं मैंने पहले भी आपको मेरे एक व्लॉग में बताया है कि मैं जब भी जैसा सोचती हूँ वैसा कभी भी मेरे साथ होता ही नहीं है। तो मैंने फटाफट से सारा काम कर लिया था, लेकिन उसके बाद प्लानिंग हुई कि हमें खिचिया पापड़ बनाने हैं, तो सारा ही काम फिर से फैल गया और जो भी काम मुझे करना था वो मेरा रह गया और दूसरा काम तैयार हो गया। तो फटाफट से मैंने थोड़ा बहुत जो बिखेरा था वो मैंने समेट लिया, बर्तन वर्तन जो पोंछने के थे पोंछ के मैंने रख दिए, और जो क्लीन करने के हैं वो मैंने सिंक में रख दिए हैं। और उसके बाद मैं लगा रही हूँ न्यू और मेरे हस्बैंड के लिए आटा आटा लगा के मैंने रख दिया है। और ये सब बाकी का जो भी मसाले वगैरह, नमक की डिब्बी जो भी है सब मैंने पोंछ के और उनकी जगह पे मैंने रख दिए हैं। और उसके बाद मैं एक बार जो गैस का प्लेटफॉर्म है उसको मैं क्लीन कर दूंगी। और साथ ही ये जो गेहूं के आटे का जो बर्तन था उसके अंदर मम्मी ने मक्की का आटा पिसवा लिया, क्योंकि मक्की का आटा ज़्यादा पिसवाना था पापड़ी के लिए भी, और आजकल हम लोग रोटी भी बनाते हैं तो उसके लिए भी। तो इसमें वो पिसवा के ले आए तो फिर मुझे वापस खाली करना है उसके, क्योंकि वो गेहूँ का आटा भी इसमें फिर से भरना है।
तो जो मक्की के आटे का बर्तन है छोटा, उसमें मैंने आटा भर दिया है और जो बचा है वो मैं इस बर्तन में छान के रख दूँगी क्योंकि एक कुकर का तो आटा मैंने रेडी कर दिया है और एक कुकर की हम और बनाएंगे तो वो उसके लिए फिर मैंने आटा छान के रख दिया है। और साथ ही गेहूं का भी, गेहूं भी हमने पिसवाए थे तो वो आटा भी मैंने उसके बर्तन में भर के और अच्छे से साफ़ करके और फिर उसकी जगह पर मैंने रख दिया है। तो इस तरह से किचन का सारा काम मैं फटाफट करती जा रही हूँ और अच्छे से काम हो भी गया था। मतलब थोड़ा सा, थोड़ी सी जल्दबाजी तो हो गई थी एक बार कि फटाफट करना पड़ेगा, लेकिन फिर हमने आराम से बैठ के फिर खिचिया पापड़ बनाए। मम्मी ये सोच के चले गए थे कि 10-15 मिनट में हम लोग आ जाएंगे, लेकिन उनको एक घंटे से भी ज़्यादा हो गया था क्योंकि मॉर्निंग का टाइम था तो चक्की वाले अंकल के वहाँ पे शायद ज़्यादा भीड़ थी। तो मैं सोच रही थी कि जब तक वो आए तब तक हो सके उतना काम मैं कर लूँ फटाफट। तो मेरा क्लीनिंग का काम भी बाकी था, तो मैं फटाफट सारा किचन का निपटा के और उसके बाद बाहर पूरे घर में मतलब नीचे की फ्लोर में एक बार फिर से मैं झाड़ू लगा रही हूँ और उसके बाद मैं पोछा भी लगा दूँगी। अंदर का झाड़ू तो मॉर्निंग में ही निकल जाता है, एक बार तो कर लेते हैं, लेकिन जो बाद में हमने ये सब किया ना, मम्मी भी दाले वाले निकाल के लेके गए पिसवाने के लिए, तो उन सब में काफ़ी ज़्यादा गंदा वापस से हो गया था, तो मैंने एक बार फिर से झाड़ू लगा ली और बाहर का तो झाड़ू लगाना बाकी ही था। तो झाड़ू लगाने के बाद मैं लगा रही हूँ पोछा। ऑलमोस्ट मतलब मैं डेली पोछा लगाती ही हूँ, नीचे का पोछा तो मैं कभी भी स्किप नहीं करती, चाहे कितना भी काम हो। बहुत कम होता है कि पोछा रह जाता है और उस दिन मेरा मन बिल्कुल भी नहीं लगता है घर में कि मुझे पूरा दिन यही रहता है कि आज क्लीनिंग नहीं हुई, क्लीनिंग नहीं हुई, तो होता है तब तक मैं डेली पोछा लगाती हूँ। नीचे ऊपर का पोछा मेरा एक दिन छोड़ के एक दिन होता है। तो इस तरह से सारा काम मेरा हो गया था। उसके बाद मम्मी पापा आए थे तो अच्छा भी हुआ कि सारा काम एक बार का हो गया। फिर उसके बाद हम लोग मम्मी और हम दोनों आ गए हैं गार्डन में और फिर हम मैंने साड़ी बिछा दी है और मम्मी बनाएंगे छोटी छोटी सी लोइयाँ बना के मम्मी मुझे देंगे और मैं मशीन में दबा के और फटाफट से मैं सुखाती भी जाऊँगी। तो इस तरह से हमने बनाई खिचिया पापड़। ये मतलब एक बैच हमने बना दिया और उसके बाद फिर दूसरा बैच बनाने के लिए हमने आटा फिर से बनाने के लिए गैस पे चढ़ाया। तब तक फिर हमने खाना वाना खाया और नीयू को भी खाना खिलाया और जो थोड़ा बहुत काम और रह गया था वो मैंने किया। तब तक आटा बन के फिर से रेडी हो गया और दूसरा भी हमने फिर बनाया। मुझे तो ये खींचिया पापड़ बहुत ज़्यादा पसंद है। हम लोग रोस्ट करके भी खाते हैं, फ्राई डीप फ्राई करके भी खाते हैं। तो थोड़ी सी मेहनत लगती है, टाइम भी लगता है, लेकिन जब बन जाते हैं ना तो फिर खाने में अच्छा भी लगता है और काफ़ी दिनों तक स्टोर करके भी हम लोग रख सकते हैं। तो इसलिए हम तो हमेशा घर पे ही बनाते हैं। मार्केट के खींचिया पापड़ हमने अभी तक कभी यूज़ नहीं किए, मतलब हम कभी भी लेके नहीं आए। तो ये देखिए हमारा एक बैच बन गया है और उसका मैं आपको वीडियो शूट करके बता रही हूँ। एक बैच में इतनी खिचिया पापड़ हमसे बनी थी।
आज हमने थोड़ी सी मोटी भी रखी है क्योंकि लास्ट टाइम मैंने अकेली बनाई थी और उस टाइम कुछ ज़्यादा ही पतली हो गई थी तो रोस्ट करते टाइम वो थोड़ी सी जल जाती है, तो इस वजह से मैंने थोड़ी सी मोटी इस बार रखी है। और उसके बाद में बीच में मैंने वीडियो शूट नहीं किया और ये फिर सेकेंड टाइम का है, तो सेकेंड टाइम की भी सारी खींचिया पापड़ बन गई है और ये इस तरह से हमने सूखने के लिए रख दी है। बहुत कम धूप आती है बाहर, मतलब थोड़ी सी देर ही आएगी, अभी तीन बजे के आसपास तो धूप चली जाएगी, तो उसके बाद कुछ ज़्यादा सूखने वाली नहीं है, लेकिन फिर भी अभी तो फैला के रखी है। और एक डेढ़ बजे मैं कुछ फ्री हुई थी खींचिया पापड़ बना के, और उसके बाद किचन में आके बर्तन जो थे वो मैंने क्लीन कर दिए, क्योंकि आज मुझे जाना है किटी पार्टी में और ये मेरी फ़र्स्ट किटी पार्टी है, तो उसके लिए मैं फटाफट से ये सब बर्तन वगैरह क्लीन कर दूंगी और जो छोटा मोटा और क्लीनिंग का काम है वो भी मैं कर दूंगी। फिर क्योंकि मैं वहाँ पे जाऊंगी तो मुझे आने में लेट हो जाएगा और फिर शाम को आते ही फिर खाना वाना बनाना और फिर शाम का काम रहता है, तो ये काम अगर अभी मैं पेंडिंग रखूँगी तो फिर बाद में मुझे ज़्यादा काम करना पड़ जाएगा। तो इसलिए जितने बर्तन क्लीन कर पा रही हूँ मैंने क्लीन कर दिए। और उसके बाद मैं शावर भी लूँगी, क्योंकि जब खींचिया पापड़ धूप में बैठ के बनाते हैं ना तो हाथ हाथ वगैरह पे थोड़ी सी टैनिंग भी आ जाती है और चिकना चिकना भी पूरा लगता है क्योंकि ऑयल वगैरह यूज़ होता है, तो तो इसकी वजह से मैंने फिर से शावर लिया। और फर्स्ट टाइम किटी पार्टी में जाना है तो थोड़ा सा एक्साइटमेंट भी था कि क्या होता है, क्या करते हैं पता नहीं। आ, वैसे मैं क्यों जा रही हूँ किटी पार्टी में, क्या मैंने ज्वाइन करी है कि नहीं, ये मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। तो खिचिया पापड़ बना के फिर मैंने न्यू को सुला दिया और उसके बाद मैं शावर लेने गई। शावर लेने के बाद मैंने अपनी स्किन केयर मतलब लोशन वगैरह लगाना, मॉइस्चराइज़र वगैरह सब मैंने लगाया फेस पे और हाथों पे। और उसके बाद मैं हो रही हूँ रेडी। और मैंने येलो साड़ी इसलिए वियर की है क्योंकि वो भाभी ने मुझे बोला था कि येलो ड्रेस का हमने आज कोड रखा है, तो आ, मैंने ड्रेस कोड के लिए येलो साड़ी पहनी है। और मुझे वो लगा था कि सब लोग बहुत अच्छे से हैवी साड़ी पहन के आएंगे, अच्छे से रेडी होके जाएंगे, क्योंकि मैं कभी गई तो नहीं हूँ, लेकिन मैंने जितना सुना है किटी पार्टी में अच्छे से रेडी होके ही जाते हैं। और पिक्स भी देखे थे मेरे वहाँ, मतलब मायके में कुछ भाभियाँ वगैरह करती थी तो उसके, लेकिन उल्टा ही हो गया, सबसे ज़्यादा मैं ही रेडी होके गई थी, बाकी सब लोग बहुत ही सिंपल से रेडी होके आए थे। और फिर वहाँ हमने खेले एक दो गेम्स और उस गेम में मैं विनर हो गई, मतलब फर्स्ट मैं जीत गई। उन लोगों ने सोचा नहीं था कि मैं आऊँगी और मैं ही जीत जाऊँगी। तो भाभी के साथ मतलब उनमें ऐसा था ना कि जिसके घर पे किटी पार्टी होती है और जो लोग किटी में हैं वो उनमें से फर्स्ट और सेकेंड आता है और उनको प्राइज़ मिलता है।
तो मेरे बाद जो दो लोग जीते थे उनको उन्होंने फ़र्स्ट और सेकंड प्राइज़ दिया और फिर मुझे भी एक गिफ्ट उन्होंने दिया। तो ये सारी किटी की लेडीज़ है और ये मुझे गिफ्ट दे रही है और फिर इन लोगों को इतनी खुशी हो रही थी ना कि उनको बोला ना कि यूट्यूब के व्लॉग में मैं आपका ये सब डालूँगी, तो सब लोग आए और सबने बोला कि ठीक है हम लोग भी यूट्यूब पे आएंगे। मतलब उनको भी एक्साइटमेंट था कि यूट्यूब पे व्लॉग आने वाला है। तो देखिए उसके बाद मैं घर पे आ गई और उस टाइम छः पच्चीस मतलब मैं आई थी सवा पाँच बजे और उसके बाद फिर मैंने हमारा खाना बनाया और ये जो भी पा-, खींचिया पापड़ थे बाहर से मैंने अंदर ला के डाले हैं क्योंकि अभी भी गीले हैं। तो अभी देखिए कितना अंधेरा हो गया है, छः बज के पच्चीस मिनट हो रहे हैं। लेकिन तो फिर मैंने मेरे और, अ, मम्मी पापा ने तो उनका खाना बना के खा लिया था जो भी उनको खाना था, और उसके बाद मैंने सब्ज़ी बनाई हमारे लिए गोभी टमाटर की, पत्ता गोभी और टमाटर और पराठे मैंने बनाए। और उसके बाद जो सब्जियां थोड़ी बहुत ला के रखी थी मम्मी ने, वो मैंने वॉश करके इस तरह से फैला दी है। और बर्तन क्लीन करने हैं, धनिया भी मुझे साफ़ करना है, ढेर सारा काम अभी मुझे करना है। तो ये सब मैं फिनिश करूँगी फटाफट। तो सबसे पहले मैं क्लीन कर रही हूँ बर्तन और उसके बाद मैं किचन का प्लेटफॉर्म क्लीन करूँगी। तो आज मैंने जो खींचिया पापड़ वगैरह बनाए हैं उस तरह से आप लोगों के वहाँ भी बनते हैं या नहीं, अ, इस तरह से आप लोग बना के स्टोर करते हैं या नहीं, या फिर आप मार्केट से लाके, अ, खाते हैं, मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और उस वो करने के बाद मैं क्लीन कर रही हूँ अपना गैस और उस, अ, गैस का प्लेटफॉर्म। तो फटाफट से ये क्लीन करने के बाद मैं दूध गर्म रख दूँगी क्योंकि दूध वाले भैया दूध भी रख के चले गए थे। तो इवनिंग का मेरा हमेशा का यही रूटीन रहता है। मॉर्निंग का भी मेरा एज it is, मतलब जो मैं मॉर्निंग रूटीन आपके साथ शेयर करती हूँ डेली यही रहता है, उन्नीस बीस चेंज उसमें हो जाता है। तो फटाफट से मैं गैस क्लीन कर रही हूँ। और आज मुझे इतना अच्छा लग रहा था ना, क्योंकि पूरा दिन मेरे लिए इतना ज़्यादा हेक्टिक था ना कि मैं आपको क्या बताऊं। पूरा दिन मैंने आज काम किया है। प-, पहले खींचा पापड़ वाला घर का काम, खींचा पापड़ बनाने का काम, दूसरा काम, और उसके बाद किटी पार्टी में मैं गई थी। तो ये देखिए मेरा हो गया है सारा काम। लास्ट में मैं आ गई हूँ ऊपर और मेरे आज इन सारे कामों में मेरे कपड़े सुखाने रह गए थे। तो जो कपड़े कल के सूख रहे थे वो मैंने ले लिए और उसके बाद मैंने कपड़े फैला दिए। ऊपर ही एक रस्सी लगी हुई है उसके ऊपर। और ये मेरा आज के दिन का लास्ट काम था। वैसे ये मॉर्निंग में हो जाना चाहिए था और अभी तो मुझे कपड़े फोल्ड करने थे, लेकिन रह गया ये काम।
तो गाइज़ अभी हुए हैं शाम के सवा सात और पूरे बारह घंटे मुझे हो गए हैं आज दौड़ते भागते काम करते, तो बहुत ज़्यादा थकान भी लग रही है। और आज फर्स्ट टाइम किटी पार्टी में गई तो थोड़ा सा एक्साइटमेंट भी था, तो मुझे बहुत अच्छा लगा किटी पार्टी में जाके। तो वो अगर मेरे फैमिली वालों से मुझे परमिशन मिली और उनका सपोर्ट अगर हुआ तो मैं नेक्स्ट किटी पार्टी ज़रूर ज्वाइन करूँगी और आपके साथ फिर से शेयर भी करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और मेरे वीडियोस सबसे पहले आप देख सकें। तो जल्द ही लौटूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.